नमस्कार KP News 24-7 में आपका स्वागत है मैं हूँ आप में जोती आ रिया आए देखते हैं इस वक्त के मुख्य समाजार करनाटक जिला बिदर में श्री एन धरन सिंग मेमोरियल ट्रॉफी 2021 का फाइनल मैच अप्पू क्रिकेट क्लब चिंटलगिरी ने 18 रंस से जीता ओमिक्रोन के खिलाब असरदार है एस्ट्राजेनिका की वैक्सिन पंजाब के बाद उत्तराखंड कॉंग्रिस में भी कलय है अपने ही राजी में परिशान हुए संकट मोचक हरी श्रावत दिली हाई कोट ने सरोजीनी नगर मार्केट की भीट पर जताई नाराजगी कहा छोटा बंबी कर सकता है बड़ा नुकसान आपके पास रखा 2000 का नोट पाकिस्तान में तो नहीं छपा चेक करें अपनी जेव हेलो हमारे पास लखीमपुर कांट की वीडियो है अजे मिश्रा को ब्लैक मेल कर मांगी रंगदारी पांच गिरफता है कोरोना से जनके बीच यूएस ने H1B L1 वीजा के लिए नियमों में दी धील अब नहीं होगा पर्सनल इंटर्विव अब समचार विस्तार से पाइनल मैच अपु क्रिकेट क्लब चिंतल गिरी और तबकल क्रिकेट क्लब मनाली में हुआ टॉस जीतने के बाद तबकल टीम ने फील्डिंग करने का फैसला किया अपु क्रिकेट टीम ने 10 ओवर में 7 विकेट खोकर 92 रन का स्कोर खड़ा किया लक्ष क्या पीछा करते हुए तबकल क्रिकेट टीम 74 रन ही बना सकी श्री डॉक्टर एन धरम सिंग मेमोरियल 2021 का ये पांचवा क्रिकेट टूर्नमेंट था श्री चंदर सिंग कॉंग्रेस लीडर बीदर साउथ ने टूर्नमेंट का आयोजन रखा मुख्य अतिती नूली एलेक्टेड मल्सी श्री भीमराव पार्टिल थे स्वर्गिय धरम सिंग की पत्नी के इलावा डॉक्टर एने खादरी, आलिशान खादरी, इसमाईल तेली, ग्राम पंचायत मेंबर और कॉंग्रेस पार्टी के सभी कार्य करता भी इस मौके पर उपस्तित थे इस मौके पर चंदर सिंग ने के पी न्यूस की समवादाता स्लम खान से बात करते हुए प्रोग्राम के बारे में अवगत कराया अवरोनु तुम्बा साकरा कोट्रो, नम्म क्रिष्णारे डियोरो इदारे, आवरोनु नाउं यहलल करते हुए, मत्तो बाकी सेट वरु बंदी दारे, आवरोनु नानु स्वागत वनकोड़ता इदिनी अधे तरा इवत्तो येनू, आइदने वर्ष्ण दा क्रिकेट टूर्निमेंट ये नडशी दिवी, नम्म क्रिकेट आड़त वर्पा यल्ला स्पोर्ट्समेनिंगे, नान आवरोनु अवरोनु नानु पुर्ततने येड़ता, इवत्त इंद्युस वळ्ले टीम उन्नां गे अवरोनु नन्नो शुबाशेंगेल को वरता इदिनी, मत्वे, इवत्तो नानु बीम्राव पार्टील सहयवर्गे, सन्माना कारिक्रमा नट्सकर्ण पुकड़वेकन्दा, नान केड़कोन वग, इवत्तो तुम्मक पुश्यागी, आवरोनु उप्पी, इवत्तो नम्म इ एक्षिली निम्मा यला ग्रामपंच एदेली, निम्मा होल थुम्म चनागेदे, निवो उच्चनान साकारा कोड़वेक्वांता, बंदु केड़कोन वग, निवो परोत पेका गिररेल्ला, निवो जेस्ट्ना फोर्मा डेड़देल साकागेदे तो, नानु पुशिकुश सागंे जिया गिना, चलसमा डिकना, थैया विर्छिंघ 85 एंज केड़वां शिर्वां मुशिकंता, अंगु वा गी एन्टैक्ट् venue मेफ प्रड़वकंता, चंदरसिम्गारों अधेरीथि, ना अवन आवरीगे, वीर पत्रेश्यार, आवरीग अधेरीथि आशिरवाध अवर ये नानो पक्षे कडिएंदू, नन कडिएंदू अरी विनंधियमार्तिनी, यावद अन्ने आवेजिल पक्षेदेल्नी, नायवार्सिक्तोगा, अधर किटे समय मरवे काक्तोगा, अवर समय के नावू, नीवू, कल्ति, यल्लोरू इदुमाडों, वी अवदको यदिल इते मन्मक्तोगा, प्षे, शर्मधिल अन्ने आप्र जीदिका रहततःता, ये एधिकतों, वी नाविज़ेंचेगा, निम्मक्तोगा, अवर नौर मस काईदू, वोद्य गानो इसम्धियमार्सिक्तोगा, येल्लोरू, नावीज़ tillू。 और नजिब में था उन्हागे एंडल सी बन गए बाप शेश और वेड कर रहा हुआ उसके अभी अभी मैं नहीं ट्रना वोले तो मेरे घर तेक मेरे को टिकेट आगा तो मेरे अचें नहीं बता बोलते में विजय सिंग नहीं ट्रना वोले तो इनों अपने अत्यक जी इसवर क अगर में जाकर उन्वे नियुक्त कराएं अपका मुझे आपको यह आपको इचाहिए इसके मत करों पूर्पार्वार्श में उन्हों एक आर दाकर भी ज़र के घर से अईसे आप कुछ यह मत करो जो इतने आपके साथ सभी जन वर्कर से भाई है और लीडर से एक दिन तो एक दिन अच्छे दिन आने वाला है अच्छे दिन आता आप एक तम घबराओं मत अईसे आप जो मैं नहीं था कांडिट तो भी इदर जो सौथ के जो पंचयत मेंबर सजस्गान अध्याय शुपादेक्स मैं नहीं राजता हूं मुझे आप इतने गोवमत से ओड दिये मैं सभी को अध्याय शुपादेक्स सभी को मेरे तरब चे और मेरे पार्टी के तरब चे मैं हवरा का आपको शबहुत करता हूं और मैं आपका कैंडड़्ड नहीं हूं मैं आपका स्यवा को मैं सदाबार टांग्रेश पार्टी का और आपके सभी लोगों का मैं स्यवा करता हूं आपका इसा खुछ मेरे अब दा राज कुछ तुम मुझे फोन कर सकते हैं और चंदरतिन सा बोला कि यृसा सवादय को जोचा में है यहाइन सब्सक्राइब तरोग करता से इस वक्त हड़कंप मचा है ओमिक्रॉन के खिलाफ वैक्सीन कितनी असरदार है इसको लेकर लगातार रिसर्ट चल रही है ऑक्सफूर्ड विश्व विद्याले के शोध करताओं द्वारा किये गए एक ने अध्यायन में पाया गया कि आध्यायन में पाया गया कि तीसरी खुराक लेने के एक महीने बाद एस्टर जैनेका वैक्सीन ओमिक्रॉन के खिलाफ लगने में सक्षम है जबकि डेल्टा वेरियंट के खिलाफ दूसरी डोस के बाद ही यह वैक्सीन असरदार है भारत में दिये जाने वाले सभी टीकों में कोविट शिल्ड का योगदान 85 प्रतिशत से अधिक है इस कारण से इसे बूस्टर खुरा के लिए एक आदर शुक्ति का नहीं माना जाता है नई दिल्ली, राजस्थान, पंजाग और 36 गड़ के बाद अब उत्राखंड कॉंग्रस में भी तनाव पैदा होता नजर आ रहा है ट्विटर के जरिये पार्टी के काम करने के तरीके पर दुख जाहिर कर चुके पूर्व सीम हरीश रावत को मनाने की कोशिशें जारी है खबर है कि प्रियंका गांधी वाडरा ने भी रावत से इस बारे में बात की थी साथ ही पार्टी हाई कमान ने शुकरवार को उतराखंट कॉंग्रस के नेताओं के दिल्ली में बैठक बुलाई है हलांकि नेताओं का कहना है कि पार्टी में कोई विवाद नहीं है नहीं दिल्ली दिल्ली हाई कोट ने राजधानी के सरोजनी नगर मार्केट में उमडरही भीड के वीडियो को देखते हुए नाराजगी जताई है इसके साथ हाई कोट ने सरोजनी नगर के ऐसे चो को तलब किया है वहीं कोट ने कहा कि कोरोना महामारी ही नहीं, विसफोर्स सी सेंख्टरों लोगों की मौथ हो सकती है बता देंगे दिल्ली के सरोजनी ने अगर मार्केट में उमडी भीड को लेकर सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है इसके साथ दिल्ली हाई कोट ने कहा कि यह केवल महामारी का मुद्दा नहीं है दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने नकली नोटों के एक international syndicate का खुलासा किया है दिल्ली पुलिस के मताबिक यह नकली नोट पाकिस्तान में शापे गये थे और फिर इन्हें अलग-अलग रूट के जरीए भारत भीजा गया था स्पेशल सेल ने आठ लाख के नकली नोटों के साथ दो लोगों को गिरफतार किया है हैरानी की बात यह है कि यह सभी नोट दो-दो हजार रुपए के हैं कि लखीमपूर खीरीकांड की वज़ासे सुर्ख्यों में आए केंद्रिय ग्रह राज्यु मंतری आजय मिश्रा टेनी को ब्लैक मेल कर रंगदारी मांगने की कोशिश हुई है डिलीपूलिसं ने बताया कि अजय कुमार मिश्रा को ब्लैक मेल कर रंगदारी मांगने के आरोप में पांच लोगों को गिरफतार किया है बता दें कि अजय मिश्रा के बेटे आशीश मिश्रा लखीमपुर में किसानों की हत्या के मामले के मुख्या आरोपी हैं दिल्ली पुलिस के टॉप अधिकारियों के मताबिक खीमपुर खीरी कांट में ब्लैक मेलिंग करने की कोशिश की जा रही थी आरोपियों की तरफ से फोन कॉल्स कर मंत्री टेनी से करोडों रूपे की डिमांड की जा रही थी बताया जा रहा है कि मंत्री को ब्लैक मेल कर रंगदारी मांगने के आरोपी दिल्ली में रहते हैं और कुछ BPO में काम करते हैं कोरोना की बढ़ती चिंताओं के बीच अमेरिका ने गुरुवार को वर्किंग वीजा के लिए नियमों में कुछ धील दी है अब वीजा कैटेगिरी H1B, L1 और O1 के लिए परसनल इंटर्व्यू नहीं देना पड़ेगा वहां के स्टेट डिपार लेकिन अब H1B, L1 और O1 वीजा के लिए आवेदकों को अमेरिकी वाने जिदूतावास में व्यक्तिकत रूप से साक्षातकार देने की आवशक्ता नहीं होगी कानपूर, उत्तर प्रदिश विधान सभा चुनाव 2022 से पहले इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कानपूर में दो बड़े कारोबारियों पर बड़ी कारवाई की है समाजवादी पार्टी से जुड़े नेताओं पर अक्षन के बाद अब आयकर विभाग की टीम में बड़े इत्र कारोबारी प्यूश जैन और पान मसाला कारोबारी केके अगरवाल के घर और ठिकानों पर च्छापेमारी कर बड़ी रकम बरामत की है केवल इत्र कारोबारी प्यूश जैन के आँ च्छापेमारी में करीब 160 करोड रुपे मिले हैं और च्छापेमारी का सिलसला बीते 24 घंटे से जारी है बताया जा रहा है कि कानपूर के जुही ठानक शेत्र के आनंद पूरी में रहने वाले इत्र कारोबारी प्यूश जैन के घर से अब तक की छापेमारी में IT टीम को 160 करोड से अधिक रुपियों की बरामदगी हुई है हाला कि अभी भी गिनते जा रही है और अभी फाइनल अंक्टा नहीं आया है हाला कि अब तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि केके अगरवाल के ठिकानों से कितने पैसों की बरामदगी हुई है चापेमारी के दौरान इंकम टैक्स की टीम अपने साथ नोट गिनने वाली मशीन साथ लेकर पहुंची है पैसों को गिनते हुए वाली तस्वीर सोशल मीडिया पर भी वाइरल हो चुकी है आईए लगने एंग छोटा सा ब्रेक जल्द लॉटते हैं ब्रेक के बाद हिंदुस्तान के हर कोने में हम है मौचू 24 घंटे हालात पर गहरी नजर खबरों से जुड़े चुपते सवाला और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राज़नीतिक, लोकल और इंटरनाशनल नीउस की सबसे बहतर कवरेज जो आपको रखती है हर बल बाखबर देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें KP News 24-7 नूर एजुकेशन ट्रस्ट बीदर की ओर से चलाए जाने वाला नूर एममेट कॉलेज बीदर रिकॉगनाइजड बाई एन्सी टी देलही एन्ड एफिलेटेट टू गुलबर्गा युनिवर्सिटी गुलबर्गा अड्मिशन आर ओपन पॉर दा अकैडमिक यर 2021-22 विशेशग और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप करने के लिए नूर एमेट कॉलेज में दाखला लें और शान्त वातवरण में शिक्षा प्राप करें बीदर शहर में बहतर शिक्षा का एक मात्र केंद्र नूर एमेट कॉलेज शापूर गेट बीदर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है आईए देखते हैं अन्य समाचार लखनव कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रॉन के बढ़ते खत्रे पर अब इलाहबाद हाई कोट ने भी चिंता जताई है हाई कोट के बयान पर समाजवादी पार्टी के राश्ट्रिय महास सचेव प्रफेसर राम गोपाल यादव ने बीजेपी पर निशाना साधा राजगोपाल आदम ने कहा कि ओमिक्रॉन कोई खतरनाक मामला नहीं है उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट को स्वतह संग्यान लेना चाहिए किसी ने उन्हें अपील तो की नहीं थी इलाबाद हाई कोट ने ऐसा क्यों दिर्देश दिया है सपानेता के आगे कहा कि जनता पूरी तरह से बीजेपी के लाफ है इसलिए डर से चुनावी तालने बहाने ढूंड रही है बता दें कि हाई कोट ने कहा कि प्रधान मंतरी इस पर विचार करें क्योंकि जान है तो जहान है साथी कोट ने तीसरी लहर से जनता को बचाने के लिए राजनीती पार्टियों द्वारा भीड एकत्रित कर चुनावी रैलियों पर रोक लगाने की भी अपील की कोट ने कहा कि राजनीतिक पार्टियां चुनाव प्रचार टीवी वर समाचार पत्रों के माध्यम से करें यह बाद जस्टिस शेकर कुमारी आदव ने उत्तर गिरोह बंद कानून के तहत जेल में बंद आरोपी संजय आदव की जमानत मन्जूर करते हुई कई देश भर में लड़कियों की शादी की उम्र 21 साल करने के केंद्र सरकार की ओर से पेश विधय के बीच हरियाना के सर्व खाप पंचायत में बड़ा बयान दिया है सर्व खाप पंचायत ने सर्व समिती से कहा है कि अदालत में विवहा के लिए लड़कियों के आयो 21 साल होनी चाहिए लेकिन मातापिता की सहमती से 18 साल की उम्र में भी शादी मान्य हो वहीं हिंदू विवहा अधिनियम में संशोधन के लिए खाप महा पंचायत का आयोजन किया गया इसमें प्रदेश बर के खाप पंचायतों नहीं हिस्सा लिया इस महा पंचायत में दो मुद्दों पर चर्चा की गई जिसमें एक गाव एवं गोत्र में विवाह को निशेद करना और लड़की के शादी की उम्र 18 वर्ष से 21 वर्ष किये जाने संबंदी विदहयक शामिल है अजमेर के पुशकर में चोरी का अजीबो गरीब मामला सामने आया है कोट के आदेश से आहत हुए आरोपी ने कोट में ही चोरी कर डाली न्यायले से बदला लेने के लिए आरोपी भागीरत ने नाराज होकर न्यायले में 20 दिसमबर की राज चोरी की उसने कोट के उपकरंड सहित कई चीजें उठा ली ट्रेनी आईपियस सुमित महरडान ने बताया कि भगिरत चोरी के एक मामले में कोट की दी हुई तारीक पर पेश नहीं हो रहा था इस पर पुलिस ने नागौर के जिले के थावला गाउं से उसे पकड़ा और पेशी पर नव आने की वज़े से जेल भेज दिया आरोपी इस बात से नाराज हुआ उसने जमानत पर छूटते ही अपने साथी गजेंद्र के साथ 20 दिसंबर को न्यायले पर धावा बोल दिया हिमाचल कॉंग्रेस की पूर्व में रही सरकारों पर धरातल पर कार्य हो इससे कोई लेना देना नहीं रहा अपना नाम ही चमकाने में व्यस्त रहे यह जुबानी हमला हिमाचल प्रदेश की सीम जैराम ठाकुर ने अपने विरोधियों पर मंडी में बोला गुरुबार को जिला के सुन्दर नगर विधान सभाक शेत्र के दोरे के दोरान सिविल अस्पताल में PSA प्लांट के उधगाटन समारों पर आयोजित एक जन सभा को संभोधित करते हुए सीम ने कॉंग्रेस पार्टी पर आरोप लगाया कि कॉंग्रेस की सरकारों ने किवल शिमला से अपने नाम के बोर्ड बनवाए लेकिन वे बोर्ड भी सही स्थान पर नहीं लग पाए उन्होंने कहा कि पूरे प्रदेश के साथ साथ उनके ग्रहक शेत्र सराज में भी ऐसा ही हुआ जिसके कारण आज भी पूर्व सरकार की घुशनाओं को मौझूदा सरकार धरातल पर उतानने में लगे हुई है उन्होंने कहा कि उसी कारण सुंदर नगर में भी आज तक पूर्व सरकारें स्वास्ती सुविधा देने में असमर्थ रहीं लेकिन अब भाजपा सरकार बहतर कार्यकर जनता को राहत दे रही है आखिर में फिर एक बार देखते हैं मुख्य समाचार करनाटक जिला बिदर में श्री एन धरम सिंग मेमोरियल ट्रॉफी 2021 का फाइनल मैच अप्पू क्रिकेट क्लब चिंटलगिरी ने 18 रंस से जीता ओमिक्रॉन के खिलाब असरदार है एस्ट्राजनेका की वैक्सीन पंजाब के बाद उत्तराखंड कॉंग्रिस में भी कलय है अपने ही राज्य में परिशान हुए संकट मोचक खरी श्रावत दिली हाई कोट ने सरोजिनी नगर मार्केट की भीट पर जताई नाराजगी कहा छोटा बंबी कर सकता है बड़ा नुकसान आपके पास रखा 2000 का नोट पाकिस्तान में तो नहीं छपा चेक करें अपनी जेव हेलो हमारे पास लखीमपुर कांट की वीडियो है अजे मिश्रा को ब्लैक मेल कर मांगी रंगदारी पांच गिरफता है कोरोना से जंग के बीच यूएस ने H1B L1 वीजा के लिए नियमों में दी धील अब नहीं होगा परसनल इंटरव्यू केपी न्यूज में अब तक के लिए इतना ही देश प्रदेश की समाचारों के लिए देखते रहिए केपी न्यूज 24-7 धन्यवार झाल